तो आज इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे कि गुज्राल डॉक्ट्रिन एक्जैक्ली है क्या क्योंकि आप देखें यहाँ पर आप में से काफी लोगों को यह नहीं पता होगा कि आखिर किसको टार्गेट करती है हम सबको तो कहीं न कहीं यह पता है कि इंटरनाशनल अफेर्स रिलेटेड है लेकिन एक्जैक्ली यह किस कंट्री को पर्सपेक्टिव में लेकर चलती है जैसी कि क्या हम यूएस को ले रहें यहाँ पर साथ में क्या फिर यूएस के साथ जर्मनी है या फिर जपाय मतलब या फिर हम never root policy की बाद करें तो exactly किसको target करता है तो यहाँ पर recently क्योंकि जो इंद्र कुमार गुजराल है जो हमारे 12th प्राइम मिनिस्टर थे हमारे देश के उनका recently 100th birth anniversary गुजरा है तो यहाँ पर हमारी लिए एक अच्छा मौका बनता है कि जो गुजराल doctrine है इसको समझने का और क्या आज के time में इसका कितना relevance है क्योंकि अगर आप किसी भी competitive exam की त्यारी कर रहे हैं तो I am sure कि यहाँ पर यह वाला topic काफी important हो जाता है कि इस तरह के questions आ सकते हैं whether गुजराल doctrine is still relevant in today's world or not या फिर इंडिया के perspective से क्या ये फायदमंद है की नहीं है तो चलिए इसकी सुरुआत करते हैं और काफी को जाने की कोशिश करते हैं और यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक बार बता दूँ कि recently मैंने एक foreign policy की उपर लेकर जैश शंकर साब की काफी अच्छी एक speech हुई थी उसको काफी अच्छे तरीके से मैंने दो पार्ट में analyze किया है मतलब की पहले पार्ट में 1947 से लेकर इंडिया की कैसी policy रही है अब तक present तक और यहाँ पर इंडिया को future में और present में किस तरह की policy रखनी चाहिए यह दोनों पार्ट अगर आपने नहीं देखा है तो let me tell you यह आप जरूर देखेगा काफी जादा फायदा होगा आपको this is me अंकित अगरवाल और अपडेट के लिए आप मुझे follow कर सकते हैं Instagram, Facebook और Twitter पर मेरे lecture की हर PDF आपको मेरे Facebook पेज़ पर मिल जाएगी तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों आप देखिए जो इंद्र कुमार गुजराल जी है वो हमारे देश के 12th Prime Minister बने थे और उनका जो कारेकाल है वो सिर्फ एक साल के लिए था सिर्फ एक साल के लिए और यहाँ पर हमने देखा है कि हमारे देश में कई सारे Prime Minister बने हैं जिनका term बहुत ही छोटा रहा है आप देखिए चंद्र सेखर हो गए वीपी सिंग हो गए आप चरन सिंग की बात करिए या फिर मुराजी देसाई की बात करिए तो हर एक Prime Minister ने भले ही वो कम कारेकाल के लिए आए हो लेकिन उनका contribution यहाँ पर काफी जादा रहा है especially अगर मैं इंद्र कुमार गुज्राल की बात करूँ तो आप में से काफी लोग को ये भी शायद नहीं पता हो कि वो हमारे external affairs minister भी रह चुके हैं सिर्फ यहीं नहीं दोस्तों he is also one of the fewest जो की ambassador रह चुके हैं इंडिया to the Soviet Union जो की USSR था उसमें वहाँ पर वो सर्फ कर चुके हैं as ambassador 1976 से लेकर 1980 तक और इसी की वजह से क्योंकि उनका external affairs में इतना जादा बहतरीन experience रहा है जिसकी वजह से उन्होंने इस तरह की गुज्राल doctrine लाने की कोशिश की थी तो यहाँ पर introduction में देखिए दोस्तों यहाँ पर थोड़ा समझेंगे कि जो इंडिया की policy है वो कैसी रही है तो आपने देखा होगा कि जो इंडिया का key principle रहा है foreign relation को लेकर foreign policy को लेकर तो यहाँ पर neighborhood first यह word आप अकसर सुनते होंगे तो यहाँ पर हमें समझना होगा कि हमारा जो पडोसी मुल्क है वो हमारे लिए बहुत important होता है क्योंकि कोई भी देश तरक्की नहीं कर सकता किसी भी तरह से अगर उसका जो आसपास का माहौल है वो सुरक्षित ना रहे और इसी बात पर मुझे यहाँ पर अटल भिहारी वाजपाई जी की एक line याद आती है उन्होंने कहा था कि you can choose your friends but not your neighbors तो यहाँ पर हमें जरूरत है कि जो neighborhood है वो हमारा ज़्यादा पीसफूल रहे उनके साथ जो हमारा relation है वो काफी अच्छे से रहे और जब मैं neighborhood की बात करता हूँ तो अब हम बात करते हैं subcontinent की जब हम बात करते हैं South Asian देश की तो यहाँ पर आपको पता होगा जो साक देश है बेसिकली जहाँ पर total 8 countries आते हैं जहाँ पर India one of the biggest largest country है one of the most powerful country है और जब मैं कहता हूँ कि India one of the most powerful country है इस region में that doesn't mean कि इंडिया एक brother एक काफी बड़ा यहाँ पर big boss का attitude दिखा रहा है मतलब कि इंडिया का जो policy रहा है वो सब को साथ लेकर चलने के लिए रहा है और इसी की वज़े से आप देखिए दोस्तों यहाँ पर security perspective से क्योंकि यह पूरा जो sub continent है यह काफी सारे state से छोटे छोटे state से घिरा हुआ है इसकी लिए यहाँ पर इंडिया को जरुवत पड़ती है कि उसका जो security है पूरे आसपास वो काफी बहतरीन हो काफी अच्छे से हो क्योंकि यहाँ पर पिछले past में आपने देखा होगा जो experience रहा है इंडिया का वो काफी जादा different है कहने का मतलब especially अगर हम western borders की बात करें तो यहाँ पर security threat काफी जादा होते थे especially अगर eastern border की तरफ भी अगर आप देखिए तो 1971 तक वहाँ पर भी काफी जादा problem होती थी जहाँ पर migration और इस तरह की चीजें काफी जादा देखने को मिलती हैं और साथ में अगर हमारा security बहतर नहीं होगा तो यहाँ पर हमने देखा कि जो drug trafficking की समस्या है आपने सुना होगा golden triangle और golden crescent जैसी चीजें आपने सुनी होगी जहाँ पर trafficking हो गया साथ में यहाँ पर trade के साथ साथ इन सारे चीजों की भी तसकरी की जाती है और इसी की वजह से यहाँ पर इंडिया अगर neighbor को साथ में लेके चलता है तो यह work कर सकता है as a connector मतलब कि बाकी world के साथ यह हमारा connecting link बन सकता है और अब हम आते हैं अपने इंडिया का जो vision रहा है इंडिया का अगर आप vision देखेंगे तो यहाँ पर अगर इंडिया को aspire करना है larger regional और global role में बड़ा role अपनाना है अगर अपने आपको पूरे world में तो यहाँ पर उसका जो vision है वो काफी और बहतर होना चाहिए उच स्तर का होना चाहिए और इसी को देखते वे जितने भी leaders रहे हैं जितने भी prime ministers रहे हैं हमारे देश के अभी तक उन सब ने काफी जादा कोशिश की है इसको बहतर करने के लिए लेकिन यहाँ पर जो इंद्र कुमार गुज्राल जी है जो की एक काफी बहतरी external affairs minister भी रह चुके है उन्होंने इस जो challenge है neighborhood की उसको काफी अच्छे से समझा और इसी की वजए से वो लेकर आते हैं गुज्राल doctrine और यहीं पर मैं अपने जो पडोसी मुल्क हैं उसके बारे में उसकी जो policies हैं हमारे देश की international affairs कैसी रहेगी उसके बारे में यह बात करता है बेसिकली और जो गुज्राल doctrine है इसको लाया गया था in September 1996 बाई इंद्र कुमार गुज्राल जी और यह एक तरह का principle पूट करता है कई सारे principle जो मैं आपको बताऊंगा ताकि जो हमारे South Asian देश हैं जहांपर सार कंट्रीज की मैंने आपसे बात की जो की आपका पाकिस्तान मौलडीव, स्रिलंका, इंडिया, बांगला सभी जो 8 कंट्रीज हैं वो इसमें शामिल होते हैं और जब मैं गुजराल डॉक्ट्रीज की बात करता हूँ तो यहां पर टोटल आपको यह simple 4 points याद रखनी की जरूरत है और यहां पर इंडिकुमार गुजराल जी ने जब यह डॉक्ट्रीन रखी तो उसमें जो सबसे पहला यह जो पार्ट था वो यह था कि नो साउथ एशियन कंट्री विल अलाओ इस टेरिटरी तो बी यूज़ अगेंस दे इंट्रेस्ट आफ अनदर कंट्री आफ दे रीजन मतलब कि यहां पर जो भी आट देश हैं हमारे तो यहां पर कोई भी देश ऐसा काम नहीं करे जो की विपरीत हो दूसरे देश के इंट्रेस्ट है मतलब कि अगर इंडिया का किसी चीज को लेकर इंट्रेस्ट है इंडिया चाहता है कि यहां पर ट्रेरिजम ना फैले तो जो पड़ोसी मुल्क है तो यहां पर इंडिया उनसे expect करता है कि वो ऐसी कुछ काम ना करें जिसकी वज़े से इंडिया में ट्रिरिजम फैनली की जो है प्रोविजन आए तो यहाँ पर पहला पार्ट यह हो गया, दूसरा जो डॉक्ट्रिन है यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यहाँ चीज ताकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से इस डॉक्ट्रिंग के तुझ्रों हमारे नेबर हुड है, उनके अंदर विश्वास भरने की कोषिश की जा रही थी जो तीसरा पार्ट है वो आप देखिए, all South Asian countries must respect each other's territorial integrity and sovereignty, तो यहाँ पर जो स्वतंत्रता है हर एक देश की, उसको हर एक देश को समझना होगा, मतलब कि अगर आपकी एक boundary बन चुकी है, तो यहाँ पर हमें कोई भी ऐसा प्रयास नहीं करना चाहिए, जिससे हम दूसरे देश की boundary को लेने का कोई भी खत्रा मन रहा है, और अगर suppose यहाँ पर कोई भी चीजें अगर workout नहीं करती है, तो यहाँ पर जो भी dispute है, इसको peaceful तरीके से सुल्जाना होगा, bilaterally, तो यहाँ पर जो भी देश के बीच में समस्या है, उन दोनों को आपस में ही सुल्जाना चाहिए, तो यह हमारा बन जाता है fourth part, और यही चार मिलकर दोस्तों बनते हैं हमारे गुजराल doctrine, और इसके साथ साथ दोस्तों, इंद्र कुमार गुजराल जी ने हमारे पड़ोसी मूलकों को और भी अच्छा उनके अंदर विश्वास भनने के लिए, ताकि इंडिया एक कोई brother, एक जो है big boss का attitude नहीं अपनाएगा, तो यहाँ पर उनके अंदर विश्वास भनने के लिए, यहाँ पर एक और doctrine लाते हैं वो, और यह doctrine specially इंडिया के perspective से होता है, तो यहाँ पर वो कहते हैं कि इंडिया जो भी कर सकता है हम अपने पड़ोसी मूलक के लिए, चाहाँ वो good faith में और trust के basis पर वो इंडिया पूरी प्रयास करेगा दूसरे पड़ोसी मूलक के साथ काम करने में और उनको जो भी साहता देना पड़े वो इंडिया देगा, और यहाँ पर इंडिया ऐसा नहीं है कि कुछ expect कर रहा है, मतलब कि it does not ask for reciprocity, इसका मतलब होता है कि अगर इंडिया क कुछ दे रहा है, तो उससे कुछ expect नहीं कर रहा है कि वो भी देश हमें वापस कुछ दे, यहाँ पर जो भी इंडिया कर सकता है वो करेगा, तो आप देख सकते हैं दोस्तों यह जो गुजराल doctrine है, वो आज भी हमारे देश के लिए काफी जादा relevant है, लेकिन यहाँ पर ची के मुकाबले, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि जो चाइना का footprint है, वो काफी जादा expand हुआ है, पिछले 30 सालों से जिस तरह से economically चाइना बढ़कर आया है, पूरे विश्व के सामने, उसकी वज़े से इंडिया को भी काफी जादा समस्या हुई है, तो यहाँ पर चाइ security concerns की वज़े से हमेशा उसके अंदर वादा आ जाती है, तो यह भी एक challenge है, और recently आपने देखा होगा दोसनों कि जो इंडिया का current slowdown चल रहा है, उसकी वज़े से इंडिया के लिए भी काफी मुश्किल आ गई है कि वो जो trade है, वो हमारे पडोसी मुल्कों के साथ और खोल पाए क्योंकि यहाँ पर जो domestic industries है, उनके अंदर भी खत्रा मन राता है, तो यहाँ पर इसमें भी एक कुछ challenges हमें साफ देखने को मिलते हैं, अब इन सारे challenges के साथ हम गुजराल doctrine के साथ-साथ क्या और additional चीजे कर सकते हैं, ताकि हमारा जो नेवरूट की policy है, उसको और भी जादा बहतर बनाए सकते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि in the age of shifting geopolitics, India must re-strategize, इंडिया को कही ना कहीं जो अपनी policy है, उसको और re-strategize करनी होगी, जैसे कि आप सबको पता है कि इंडिया काफी जादा help करता है पूरे वर्ड में अलग-अलग देशों के साथ, तो obvious ही बात है, यह resource scarce in nature है, मतलब कि limited quantity में है, तो हमने decide करना पड़ेगा, priority डालना पड़ेगा, कि जो हम दूर दराज के जो देश हैं, जैसे कि Africa हो गया, Latin America, जो South America की जब हम बात करते हैं, तो वहाँ पे कुछ देश हैं, तो जब हम उनकी मदद करते हैं, तो क्यों नहीं हमें सबसे पहले अपने पड़ोसी मुल्क को ध्यान में रख के चीजें चलनी चाहिए, जो resource है, हमें उधर देश से shift करकर अपने पड़ोसी मुल्क पर जादा खर्चा करना चाहिए, ताकि हमारे पड़ोसी मुल्क को भी जादा फायदा मिले और वो हमारे पर जादा विश्वा टॉक, पॉलिटिक स्टॉक जितने भी होते हैं, इस तरह की चीजें बढ़ने से जो विश्वास है, वो काफी बहतर होता है, तो आप देख सकते हैं, पिछले कई सालों से जैसे की पाइपलाइन बिशाने की जो बात चल रही थी, इरान से लेकर, पाकिस्तान, इंडिया, त और साथ में जो security concerns है, इसको तो हम छोड़ नहीं सकते किसी भी तरीके से, तो यहाँ पर हमें cost effective, efficient और reliable technology जो आज पूरे देश में अपनाई जारी है, अलग-अलग parts में, तो यहाँ पर उसको भी लाने की काफी जादा हो सकता है, तो यहाँ पर at last दोस्तों हम conclusion में कह सकते है कि इंडिया को कुछ ऐसा करना होगा कि जो हमारे neighbors हैं, उनके लिए जो transit का पूरा चीज है, जो connectivity का problem है, वो अपने आप में इंडिया एक natural choice बन जाए, मतलब कि वो इंडिया के through connectivity जादा से जादा बढ़ाने की कोशिश करें, जैसे कि आप देखिए किस तरह से China, नेपाल के साथ मिलकर जो connectivity को फैलाने की कोशिश कर रहा है, साथ में जो चाइना पाकिस्तान कोरिडॉर हो गया, या फिर चाइना का बंगलादेश के साथ, ये जितने भी चीजे हैं, इसको यहाँ पर इंडिया को first priority में लेनी पड़ेगी, मतलब national treatment देना पड़ेगा हमें, जितने भी transport network हैं, और जितने भी ports हैं, flights हो गएं या फिर sea ports हो गएं, तो यहाँ पर जिस तरह का facility हमारे देश के नागरिकों को दिया जाता है, वैसा ही हम कुछ उनके साथ भी कर सकते हैं, ताकि यहाँ पर connectivity ज्यादा बैतर हो, और यहाँ पर जब neighborhood की जब भी हम बात करते हैं, neighborhood first, तो यहाँ पर हमें यह जो है बार-बार दोराने की ज़रत है, कोई भी international forum हो, किसी भी चीज की बात कर रहे हैं, तो हमें इसको repeat करने की ज़रत है, जैसे कि आप सच्छता का example लीजे, यहाँ पर जब government ने काफी जादा prioritize किया सच्छ भारत के लिए, आप देख सकते हैं, कोई भी government का program होता था, वहाँ पर सच्छता की बार-बार बात की जाती थी, advertisement किये जाते थे, even note पर भी सच्छता के बारे में लिख दिया गया, stamp लगा दिया गया, तो इस तरह की चीजें जब बार-बार होती हैं, तो कहीं ना कहीं जो impression है, वो काफी जादा अच्छे से जाता है, communication क काफी बहतर होता है, तो I hope दोस्तों यह जो पूरा वीडियो था, गुज्रार डॉक्ट्रीन के बारे में यहाँ पर काफी कुछ जाने को आपको मिला होगा, साथ में आप मेरे Instagram के stories में जाकर quizzes खेल सकते हैं, so till then, thank you very much guys, see you soon.